आप देख रहे हैं Sanjha Punjab टीवी, दिल खोल के बोल लाइव विद ज्योति। अगर आप Facebook पर हैं या टीवी पर हैं तो हमारे प्रोग्राम को वॉच करें और अपनी फीडबैक ज़रूर दें। खैर, ज्योति आप सबको कहती है खुश आमदीद, प्यार भरी नमस्कार, आदाब, सलाम, सत श्री अकाल। उम्मीद करती हूँ कि आज खिले खिले दिन की तरह आप लोग भी खिले खिले हैं और अपनी ज़िंदगी को भी खिला खिला रख रहे हैं, कुछ अच्छा काम करके, कुछ अच्छे थॉट्स के साथ और अच्छी वाइब्स के साथ और अपने आप को अच्छा अच्छा तैयार करके। आज तैयार होने की बात मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि मेरे साथ जो ख़ास मेहमान बैठे हैं वो भी इसी फील्ड से हैं, यानी कि मेकअप इंडस्ट्री से हैं। She is a makeup artist. So अक्सर वो डिफरेंट डिफरेंट चेहरों को, डिफरेंट डिफरेंट लोगों को डील करती हैं और उनको तैयार करती हैं और हर चेहरा एक दूसरे से डिफरेंट होता है। जैसे एक पेंटर जो है वो कैनवस पे अपनी पेंटिंग बनाता है, उसी तरह से एक मेकअप आर्टिस्ट जो होता है उसके लिए कैनवस होता है हम सबका चेहरा, जिसको वो संवारता है अपने अंदाज़ के साथ। और हर एक मेकअप आर्टिस्ट जो है अपना एक अलग अंदाज़ लेकर इस दुनिया में आ, आगे बढ़ता है। हर मेकअप आर्टिस्ट का एक अलग अंदाज़ होता है तैयार करने का, चाहे वो बालों की बात हो, चाहे वो मेकअप की बात हो, स्किन की बात हो। उनको एक अच्छे मेकअप आर्टिस्ट को पता होना चाहिए कि जो मेरा क्लाइंट है या जो सामने आ, जो चेहरा मेरे सामने इस वक्त है उसका कम्प्लेक्शन क्या है, उसकी स्किन टोन क्या है, उसका टेक्सचर क्या है, और उसको देखकर ही वो मेकअप करता है। और सबसे बड़ी बात कि इवेंट क्या है, प्रोग्राम क्या है, किस लिए वो बंदा मेकअप करवाने आया है, बंदी आपके पास वो पहुंची है मेकअप करवाने, उसका क्या फंक्शन है, क्या ओकेजन है। तो हर एक ओकेजन के लिए डिफरेंट मेकअप होता है, डिफरेंट लुक होती है। तो इस चीज़ की जानकारी जो है मेकअप आर्टिस्ट को भी होनी चाहिए और जो मेकअप करवाने जा रहा है उसको भी थोड़ा बहुत अंदाज़ा होना चाहिए कि मुझे क्या चाहिए या मैं कैसा दिखना चाहती हूँ। क्योंकि जब अपने आप को आप अच्छे से एक्सप्रेस करते हैं तभी अगला बंदा जो है आपको एक अच्छी लुक दे सकता है आपके मुताबिक। कहते हैं आंखें भी बोलती हैं, होंठ भी बोलते हैं, हमारे आईब्रोज़ भी बोलते हैं। अगर उनको मेकअप कर दिया जाए तो पूरी भाषा वो अच्छे से समझा सकते हैं। सो खैर, मेकअप की भाषा और हमारी चेहरे की भाषा को एक मेकअप आर्टिस्ट अच्छे से समझता है। चलिए बात करते हैं हमारे आज के ख़ास मेहमान के साथ। She is a makeup artist और उनका नाम है LailaAtif. Laila, welcome to the studio. How are you feeling today?
Thank you so much Jyoti for such a pleasant introduction. मैं बहुत अच्छा फील कर रही हूँ और thank you for inviting me, thank you Sanjha Punjab और दिल खोल के बोल।
Thank you, thank you. बहुत अच्छा लगा मुझे। और you know makeup की जब भी बात आती है तो मेकअप के साथ कॉन्फिडेंस नज़र आता है, राइट?
बिल्कुल।
जब हम मेकअप करके बाहर निकलते हैं, चाहे हम हल्का मेकअप भी कर लें, तब भी हम कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंट फील करते हैं अपने आप में, स्पेशली लेडीज़ ना।
हम्म। हम्म।
मेंस का तो भगवान ने पता नहीं उनको कैसे बना के भेजा कि उनको मेकअप की ज़रूरत ही नहीं होती। मैं हमेशा ही कहती हूँ, I wish कि अगले जन्म में मैं भी आदमी बनूँ <laughs> ताकि मेरे को ना ना तैयार होना पड़े, ना मेकअप करना पड़े, ना बालों की चिंता हो, राइट?
ईजी, बिल्कुल। कुछ भी नहीं, वही रफ लुक ही इतनी प्यारी लगती है।
सो um, लेकिन uh, एक वुमेन को जो है मेकअप जो है एक अहम रोल अदा करता है वुमेन की पर्सनालिटी को उभारने के लिए।
बिल्कुल।
और मेकअप ये नहीं कि सिर्फ आजकल के वक्त में ही हम लोग कर रहे हैं, बल्कि मेकअप तो सदियों से चला आ रहा है, बस ये कि अंदाज़ बदला है।
बहुत पहले से जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
आप क्या सोचते हैं इसके बारे में?
बिल्कुल, मेकअप तो मैं कहती हूँ कि ट्रेंड के साथ-साथ तो चल ही रहा है।
हम्म
पुराना फिर रीजनरेट होकर आता है। पुराने स्टाइल्स इवन कपड़ों में भी आप देखें, वही शरारे, वही गरारे पुराना पुराना स्टाइल सिर्फ ये है कि नई ज़रा मॉडर्नाइज़ उसको कर दिया जाता है, कुछ थोड़े से 1-2 चीज़ें ऊपर नीचे करके।
हम्म हम्म सही बात है।
Same is the case with with makeup.
hmm hmm हाँ जी।
Makeup में भी नई वेरिएशंस आती रहती हैं और मैं ये समझती हूँ कि हर मेकअप आर्टिस्ट के हाथ का कमाल है। मेकअप जो है वो एक्चुअली कॉपी नहीं किया जा सकता, बिल्कुल भी नहीं किया जा सकता।
बिल्कुल। हम्म
वो जब आप एक face is a canvas for a makeup artist. तो जब मैं ब्रश उठाती हूँ मुझे नहीं पता होता कि मैंने क्या करना है।
हाँ जी।
इवन यहाँ आने के लिए भी जो मैं तैयार हुई हूँ, जब मैंने ब्रश उठाया I have no picture.
हम्म
तो जब आप कर रहे होते हो तो it just you know come with the flow.
हाँ। या उसके साथ साथ आपको पता चलता है कि आप क्या कर रहे हैं, राइट?
बिल्कुल, बिल्कुल।
सो um, यहाँ कनाडा में कब आए आप?
कनाडा में मुझे आए हुए ऑलमोस्ट अबाउट 10 इयर्स हो गए हैं। मैं 2011 में आई थी।
ओके।
हाँ जी, और फिर यहाँ पे ये है कि एक साल गुज़ारने के बाद जो है वो मुझे कुछ-कुछ होने लग गया कि मैं कुछ करूँ।
कुछ करूँ।
<laughs> तो फिर आहिस्ता-आहिस्ता जो है वो अ, मैंने मेकअप का तो वैसे मुझे बचपन से ही शौक था।
या हाँ हाँ।
अ, ऐसा नहीं कि मैंने पीछे बैक होम में कोई कोर्सेज़ नहीं किए थे मेकअप के, लेकिन ये है कि जैसे आप बचपन में इवन जब आप बड़े हो रहे होते हो तो कज़न्स और सबको पता होता है कि ये मेकअप फ्रीक है, इसको मेकअप का बड़ा शौक है, तो हर कोई आता है मुझे भी तैयार कर दो, मुझे भी लाइनर लगा दो।
ओके। हाँ। हाँ हाँ।
तो छोटी-छोटी चीज़ें करते-करते वो शौक तो था बचपन से ही, लेकिन ये है कि मैंने कोई प्रोफेशनल डिग्री या प्रोफेशनल कोर्स बैक होम में नहीं किया था।
हम्म हम्म
तो जब कनाडा आई तो मैंने कहा चलो अपने इस शौक़ को थोड़ा सा और मज़ीद निखारा जाए, इम्प्रूव किया जाए।
या तो आपने पैशन को प्रोफेशन में बदल दिया, राइट?
पैशन को प्रोफेशन, ये बड़ी अच्छी बात की आपने बिल्कुल।
<laughs>
और फिर ये है कि मैंने सोचा कि चलो कुछ इस फील्ड में रहते हुए कोई ऐसी प्रोफेशनल डिग्री ली जाए जो आगे भी जाके मुझे काम दे सके।
हाँ जी, काम आए। और साथ में ये कैरियर या ये प्रोफेशन I think women's के लिए बहुत अच्छा है, स्पेशली। हाँ, हर एक वुमेन जो है एक अच्छी मेकअप आर्टिस्ट नहीं बन सकती।
हम्म हम्म।
ये भी चीज़ें जो है कोई भी किसी भी फील्ड में आप जब जाते हैं तो ये पैशन होना चाहिए उस फील्ड के लिए।
बिल्कुल। एग्जैक्टली।
अगर आपके अंदर इस फील्ड के लिए आपके पैशन है, जैसे मेकअप आर्टिस्ट आप बनी, तो ये एक अच्छी चीज़ है कि आप घर में रह के अपने बच्चों का भी ध्यान रख सकती हैं, घर में रह के आप अर्न कर सकती हैं, राइट?
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म हम्म।
आपको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म। जी।
स्पेशली कोविड के दौरान तो चलो ये मेकअप और ये इंडस्ट्री सारी बंद थी, अब धीरे धीरे खुल रही है अभी, राइट?
थोड़ी सी हाँ पॉज लगा। हाँ जी।
सो I hope कि आपको भी क्लाइंट्स अभी मिल रहे होंगे।
बिल्कुल, मैंने भी बंद कर दिया था क्योंकि सेफ्टी is first. ज़ाहिर है कि हर किसी घर में बच्चे भी हैं, बच्चे नहीं भी हैं, बड़े भी हैं, तो सबकी सेफ्टी हमें फ़र्स्ट रखनी थी।
हम्म हम्म
और बिल्कुल भी मैंने तीन महीने कोई काम नहीं किया, मैंने किसी का मेकओवर नहीं किया।
या
लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता चूँकि we are getting into step two और मैंने बुकिंग्स लेना शुरू कर दी हैं।
हम्म हम्म
And again we do follow S O Ps, sanitizers और मास्क, और मेरे पास फेस शील्ड भी है, उसके बगैर मैं काम नहीं करती।
ओके।
Just to make the customer feel comfortable जब वो यहाँ पे आते हैं मेरे पास uh, मेरे स्टूडियो में तो they find everything sanitized and clean.
हम्म हम्म
और ऐसा कुछ नहीं है कि अगर दो तीन लोग हैं तो वो वेट कर रहे होंगे, नहीं, अगर आपको वेट करना है तो आप अपनी गाड़ी में ही वेट कीजिए।
या हम्म
Again it's all about safety और प्रिकॉशंस के।
या या
Um, तो मेकअप की अपॉइंटमेंट्स आ रही हैं and I am doing makeup one at a time.
Okay, तो किस तरह का मेकअप करना आप ज़्यादा पसंद करती हैं या ज़्यादा करती हैं आप?
जी। ज़्यादातर वैसे मुझे जो यहाँ पे क्लाइंट मिलते हैं आ, आ, मुझे सॉफ्ट लुक का ज़्यादा कहा जाता है कि हमें बिल्कुल सॉफ्ट लुक दीजिए और आ, एकदम ब्राइट लुक के लिए बहुत कम लोग आए हैं, लेकिन ज़्यादातर सॉफ्ट लुक चाहते हैं।
हम्म ओके।
Again it depends on the theme, the event, कि if it's a birthday या जस्ट अ फैमिली डिनर है या कोई वेडिंग है, तो उस हिसाब से फिर मैं I mean client मुझे पिक्चर दिखा देते हैं तो उस हिसाब से मैं भी रिकमेंड कर देती हूँ कि किस क्या चीज़ को ऊपर नीचे आप कर सकते हैं।
hmm या
So again it's according to the theme I would say कि मैं पूरे मेरी क्वेश्चनेयर होता है, मैं पूछती हूँ कि आप uh, का इवेंट क्या है, लोकेशन क्या है, आपकी ड्रेस के कलर क्या होंगे, if you are wearing lenses, आपका हेयर स्टाइल क्या होगा, तो वो सारी चीज़ें जहन में रखते हुए I plan the look for them.
okay. हम्म Okay.
जी
सो जब भी हम मेकअप, जैसे एज अ मेकअप आर्टिस्ट आप देखती होंगी स्किन का टेक्सचर सबका बड़ा डिफरेंट होता है, किसी की कॉम्बिनेशन स्किन होती है, ऑयली स्किन होती है, ड्राई स्किन होती है।
बिल्कुल।
सो, कैसे आप डिसाइड करती है कि कौन सा फाउंडेशन किसको लगाया जाए, क्योंकि ये बड़ा ट्रिकी होता है और फाउंडेशन जो है एक बेस होता है हमारे मेकअप का, जो कि उसके ऊपर पूरा मेकअप की लुक डिपेंड करती है, राइट?
बिल्कुल। बिल्कुल, बिल्कुल। It's a major या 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 बहुत अच्छा सवाल किया ज्योति आपने। um, इसके लिए मैं ये कहना चाहूँगी कि uh, सबसे पहले you have to know your skin first. और अगर uh, चलो कोई इवेंट आ रहा है, क्योंकि आपको एडवांस में तो एक हफ़्ता या दो तीन दिन पहले तो पता चल ही जाता है, तो I would रिकमेंड कि अपनी स्किन की ज़रा अच्छी से डे एंड नाइट क्लेंजिंग कीजिए।
हम्म हम्म हाँ जी। या हम्म हम्म
Once in a week scrub को मस्ट बना लीजिए।
Okay.
Again it has to be according to your skin type.
हम्म हम्म
एकदम बहुत ड्राई स्किन को बहुत ज़्यादा एक्सफोलिएटिंग की ज़रूरत नहीं होती और उसके लिए जो ग्रैनुल्स भी होते हैं स्क्रब में वो थोड़े जेंटल इस्तेमाल किए जाते हैं ताकि ड्राई स्किन थोड़ी सी सेंसिटिव की तरफ होती है।
हम्म हम्म ओके। सेंसिटिव होती है, हाँ जी। हम्म
And also I also recommend my clients जो मेरे पास आते भी हैं कि वंस इन अ वीक आप अपना बना लीजिए कि आपने मास्क ज़रूर लगाना है।
हम्म
अब अगर आप डिहाइड्रेटेड स्किन है तो समथिंग फॉर हाइड्रेशन, और again masking is something not just one mask, आप तीन किस्म के मास्क एक दफ़ा में लगा सकते हैं।
हाँ जी। हम्म हम्म ओह वाह, कैसे?
बिल्कुल। तो अगर तो आपका टी जोन ऑयली है तो आप वो मास्क लगाएंगे जिसको हम क्ले मास्क कहते हैं, जो कंट्रोल ऑयल, आपके ऑयल कंट्रोल करते हैं।
हम्म हम्म ओके। ओके।
बिल्कुल। अगर आपका कोई डिहाइड्रेटेड एरिया है, लेट से आपकी चीक का एरिया है, तो वहाँ पे आप डिफरेंट मास्क लगाएंगे।
हम्म हम्म
तो इसको हम मास्क जोनिंग कहते हैं। आप एक समय में तीन तीन डिफरेंट किस्म के मास्क लगा सकते हैं।
ओके।
अगर आप तीन नहीं लगा सकते, एक मास्क तो आप अपनी रेजिमेंट बना लीजिए।
ओके। I think एक मास्क मास्क जो हम ऐसा लगा सकते हैं जिसमें कॉम्बिनेशन स्किन के लिए जो हो, right?
बिल्कुल। और even something for all skin type, वो ज़्यादातर, हाँ जी ऑल स्किन टाइप के लिए आप मास्क हफ्ते में एक दफ़ा अपनी रूटीन बना लीजिए और जब इस तरह की स्किन जो दिन और रात क्लेंस हुई होगी, स्क्रब भी प्रॉपर हुआ होगा, मास्क प्रॉपर हुआ होगा, क्योंकि हम ज्योति ब्लेम करते हैं फाउंडेशंस को।
या फॉर ऑल स्किन टाइप, हाँ। हम्म हम्म। या सही बात है।
<laughs> तो कैनवस को भी ज़रा थोड़ा सा स्मूथ करना ज़रूरी होता है।
ये वही ये वही बात हो गई ना, जैसे हम वॉल को जब हमने पेंट करना होता है तो वॉल को पहले कितना ज़्यादा उसको रब किया जाता है, उसको स्मूथ सरफेस उसका बनाया जाता है और फिर उसके ऊपर पेंट किया जाता है।
<laughs> बिल्कुल, तो कितनी बहुत बिल्कुल सही मिसाल दी। एग्जैक्टली, बिल्कुल सही बात की।
तो सेम थिंग हमारे चेहरे की भी है कि अगर हमारा चेहरा जो स्किन उबड़ खाबड़ होगी, ड्राई होगी और स्केलिंग हो रही होगी, तो उस पर अगर हम फाउंडेशन लगाते हैं तो नेचुरली वो स्मूथ नज़र नहीं आएगी, वो रफ नज़र आएगी, राइट?
बिल्कुल। जी, बिल्कुल। नहीं आएगी, बिल्कुल। बिल्कुल।
तो फाउंडेशन की जो अ, हम लोग जो कहते हैं चुनाव करते हैं या उसको चूज़ करते हैं, तो वो किस तरह से करते हैं?
जी, जी, बिल्कुल। तो अब जहाँ तक फाउंडेशन का सवाल है, अगेन स्किन टाइप, अगर तो आप ऑयली और टू कॉम्बिनेशन है तो हम ऐसी फाउंडेशन देखेंगे कि जो ऑयल फ्री है।
हम्म।
Like my skin type is oily to combination, तो मैं ज़्यादातर फाउंडेशंस देखती हूँ जो मैटिफाइंग हो।
ओके।
um, और आजकल तो वैसे भी फाउंडेशंस आ चुकी हैं कि जिनमें स्किन केयर की भी थोड़ी सी मात्रा पाई जाती है।
ओके।
उनमें लाइक 97 परसेंट, एटी सेवन परसेंट उसमें बताया जाता है कि स्किन केयर है। तो ऐसी फाउंडेशंस चूज़ करें, लेबल्स को पढ़ना अपनी आदत बना लीजिए, क्योंकि लेबल्स हम बिल्कुल भी नहीं पढ़ते, हम रिलाई टोटली कर रहे होते हैं कि कंसल्टेंट्स पे।
हम्म हम्म।
मैं ऐसा नहीं कह रही कंसल्टेंट आपको एग्जैक्टली बिल्कुल बिल्कुल <laughs> बिल्कुल, मैं ये नहीं कह रही कंसल्टेंट आपको मिसगाइड करेंगे, I am myself a consultant, लेकिन आप ज़रूर अपनी भी थोड़ी सी रिसर्च कीजिए, लेबल्स को पढ़िए, इंग्रेडिएंट्स देखिए कि उसमें स्किन केयर, उसमें ऑयल्स का कौन सा इस्तेमाल किया गया है।
और हम ब्रांड पे कर रहे होते हैं कि ये अच्छा ब्रांड है तो ये सब कुछ अच्छा ही होगा हमारे साथ, राइट? हम्म हम्म।
तो ऑयली स्किन को I will recommend oil free to mattifying foundation, और अगर ड्राई स्किन है तो go with dewy glow foundation, जिस जो फाउंडेशन क्लेम करती है कि वो डूई है या वो क्लेम करती है कि वो ग्लो देगी आपको या हाइड्रेशन देगी, तो ऐसी foundations I would recommend to people who are dry skin.
Okay. Okay. Okay, so winter and summer के लिए क्या डिफरेंट तरह के हम फाउंडेशन यूज़ करते हैं?
बिल्कुल डिफरेंट तरह के फाउंडेशन होते हैं। आ, आ, सब देखने वाले और आप भी मेरे साथ एग्री करेंगी कि विंटर्स में हमारी स्किन डिफरेंट हो जाती है, मेरा बिल्कुल ड्राई हो जाती है, डिहाइड्रेटेड हो जाती है।
हम्म हम्म। या डल और ड्राई हो जाती है। हम्म।
समर्स में हम थोड़ा सा जो कॉम्बिनेशन स्किन वाले हैं उनका ऑयल प्रोडक्शन ज़्यादा हो जाती है सीबम की वजह से।
या या
तो विंटर की foundation I would say is different always than the summer.
okay.
हम आप ये ज़रूर चूज़ कीजिए कि आप विंटर में अपनी डिफरेंट फाउंडेशन रखिए और समर में आप अपनी फाउंडेशन डिफरेंट रखिए, according to the skin again.
Okay, according to the skin, right? And according to the complexion as well, right?
Complexion तो फॉर श्योर आप अपनी अंडरटोन्स देखिए कि अगर आप कूल अंडरटोन हैं, अगर आप पिंक कूल पिंक की तरफ होता है, अगर आप वार्मर हैं जो येलो और हमारी तरह हैं, और फिर होता है एक न्यूट्रल स्किन टोन जो बीच की होती है, ना एकदम कूल होती है ना एकदम वार्म।
हम्म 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 ओके।
तो अपनी अगर आप स्किन टोन का जहन में रखेंगे कि मेरी जो बेस ऑफ द स्किन है वो किस टोन में है, उस हिसाब से अगर आप फाउंडेशन चूज़ करेंगे you will never go grey.
हम्म
Because मुझे लॉट ऑफ क्लाइंट्स मिलते हैं जो ये कंप्लेन करते हैं कि I put my makeup on और मुझे बड़ी अच्छी जो है वो फाउंडेशन है और मेरा कलर भी बिल्कुल मैच करता है, पर कुछ देर के बाद वो ग्रे हो जाती है, एकदम से उखड़ने लगती है।
ओके। हाँ, हाँ।
तो अगर तो वो उखड़ रही है तो सबसे पहले कि it's not for the right I mean वो आपकी स्किन के लिए सही नहीं है।
हम्म हम्म।
और दूसरा चीज़ कि अगर वो ग्रे हो रही है then the colour is wrong.
Okay.
तो क्योंकि फाउंडेशन आपका जो हमें ट्रेनिंग्स दी जाती हैं उसमें ये बताया जाता है कि जो आपकी फाउंडेशन है वो एग्जैक्टली आपके कलर को मैच करनी चाहिए। I know lot of people like to be lighter और darker, that's totally your choice, but उसको भी लगाने के फिर स्टेप्स हैं, तरीके होते हैं।
okay. हम्म हम्म। या। हम्म हम्म। क्योंकि अक्सर जब हम जाते हैं बाई करने मेकअप, अगर तो वहाँ कंसल्टेंट है तो ठीक है।
uh, लेकिन जी।
अगर हम ऐसे स्टोर में जाते हैं जहाँ कंसल्टेंट नहीं है, जैसे दूसरे बड़े सुपर स्टोर्स होते हैं, वहाँ ओपन सारी चीज़ें पड़ी होती हैं ऑन the shelf, आपको खुद देखना होता है, चूज़ करना होता है, और उसमें बड़ी कंफ्यूजन होती है उस वक्त कि यार ये कलर मेरे से मिल रहा है या ये मिल रहा है, और कई बार हम रॉन्ग प्रोडक्ट जो है चूज़ कर लेते हैं ना।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल। चूज़ कर लेते हैं, बिल्कुल।
तो हाँ जी।
इस इस सूरत में मैं ये कहूँगी कि <clears throat> सबसे पहले आ, हम लोग यहाँ कनाडा में रहते हैं, यहाँ पे samplings nobody can say you के I can not sample you.
Hmm hmm.
So यहाँ पे सबसे पहले ये है कि आपके पास कोई हेल्प नहीं है, आपने खुद जाना है। <clears throat> आप देखिए कि आपको तीन कलर्स चूज़ करने हैं।
हम्म हम्म।
Whenever like we do skin care I mean foundation consultancy, हम तीन कलर उठाते हैं जो कि मुझे लगते हैं कि आपकी स्किन के हिसाब से होंगे, और फिर मैं uh, ये डिसाइड करती हूँ कि कौन सा क्लोज़र है टू your skin.
हम्म हम्म। Okay.
तो आप तीन फाउंडेशन लीजिए, उनके पास जाइए, उनको कहिए कि मुझे इसके सैंपल दे दें, और आप उन फाउंडेशन को हर रोज़ डिफरेंट फाउंडेशन आप देखिए और देखिए कि कौन सा लॉन्ग लास्टिंग है, स्टे कर रहा है, नेचुरल लग रहा है, तो इस तरह आप अपनी फाउंडेशन ले सकते हैं।
हम्म। Okay, that's good.
बिल्कुल।
तो फाउंडेशन के बाद बात आती है कंसीलर की।
जी।
कंसीलर का क्या रोल है हमारी मेकअप में?
कंसीलर is not mandatory, मतलब I am a type of makeup artist who don't wear concealer every day.
हम्म हम्म। क्योंकि एवरीडे तो यूज़ करना बहुत मुश्किल होता है।
मेरा मेरा जी, I don't know कि बहुत से लोग मुझसे शायद इख्तलाफ करें, मुझसे I mean agree ना करें, लेकिन uh, मुझे रोज़ कंसीलर पहनना अच्छा नहीं लगता because हमारी जो अंडरनीथ the eye area होता है it's very sensitive और इसमें टिश्यूज़ होते हैं, मसल्स नहीं होते।
हम्म हम्म। हम्म। हाँ जी।
तभी देखिए कि eye cream is different always than our moisturizer. हम moisturizer as a eye cream use नहीं कर सकते।
या नहीं करते, हाँ।
तो इसी तरह <clears throat> जो कंसीलर होता है कि आप उसको पार्टीज़ के लिए रखिए, आप उसको स्पेशल इवेंट्स के लिए रखिए, इवन अगर आपको वो रोज़ भी इस्तेमाल करना है बिल्कुल डॉट्स की सूरत में इस्तेमाल कीजिए।
हम्म। ओके।
एकदम से आपने वो आजकल क्योंकि इंस्टाग्राम और हर जगह चला हुआ है कि वो बहुत ज़्यादा I mean excess of everything is bad, तो एकदम आपको बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट की ज़रूरत नहीं है।
हाँ जी। या या।
आप दो तीन डॉट्स यहाँ लगाएं और ऐसा कंसीलर देखिए कि जो क्लेम करता है कि it is for brightness and also claim कि ये आपको ग्लो देगा, क्योंकि under the eye area is a little bit of high dehydrated और टायर्ड लगता है, और ये वाला एरिया हम चाहते हैं कि थोड़ा ब्राइटर लगे।
okay. हम्म हम्म हम्म। लेकिन उसमें भी कलर मैच करना ज़रूरी है, राइट?
बिल्कुल मैच करना ज़रूरी है। अगर तो किसी को डार्क सर्कल्स का इशू है तो मैं उनको ये सजेस्ट कभी नहीं करूँगी कि वो लाइटर कंसीलर लेके और डायरेक्टली अप्लाई कर दें।
हम्म हम्म। हाँ हाँ।
तो you have to have always two different type of concealers, क्योंकि पहले ये कॉन्सेप्ट था कि आपका जो कंसीलर है वो फाउंडेशन से एक शेड लाइटर हो, ज़रूर हो, लेकिन एक आपका कंसीलर ऐसा हो जो आपके डार्क सर्कल्स को मैच करे।
हम्म हम्म ओके।
तो इवन मैंने भी अब जब यहाँ आने के लिए I applied, मेरे भी डार्क सर्कल्स तो सबके होते हैं, it's natural, तो I applied the dark concealer जो मेरे सर्कल्स के हिसाब के कलर का था, उसके बाद मैंने उसको लाइटर शेड से मच कर दिया।
सबके होते हैं, हाँ जी। हम्म हम्म ओके।
बिल्कुल। तो एकदम अगर मैं लाइटर शेड अपने डार्क सर्कल्स पे लगाती तो मेरा ये एरिया एकदम ग्रे हो जाता जी, अलग से दिखता, तो वो बल्कि टायर्ड और थोड़ा एज्ड लगता एरिया।
ओके। अलग से दिखता साथ में, है ना? ओके।
जी
सो आप जैसे सुन रहे हैं लाइला जी बता रहे हैं कि कंसीलर की चूज़ कै, कैसे आप कंसीलर चूज़ कर सकते हैं, फाउंडेशन कैसे चूज़ करते हैं और किन सब बातों का आपको ध्यान रखना पड़ता है इसके लिए। और अगर आप कंफ्यूज हैं, आपको समझ नहीं आ रहा, तो आप अपने मेकअप आर्टिस्ट के साथ कंसल्ट कर सकते हैं या आप जहाँ से वो चीज़ बाय कर रहे हैं वहाँ जो कंसल्टेंट हैं उनसे आप कंसल्ट कर सकते हैं कि कौन सा कलर आपको चूज़ करना चाहिए। और अम, अक्सर जो हमारी आँखें हैं वो बोलती हैं, कहते हैं, बहुत बार सुना है लोगों से कि आँखें हमेशा बोलती हैं, लेकिन आँखें कभी-कभी अ, हमारी डल होती हैं, कभी-कभी हम उनकी टेक केयर प्रॉपर नहीं कर रहे, क्योंकि आँखें आँखों का जो हमारी लाइफ में बहुत अहम रोल है।
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म बिल्कुल है,
आँखों से हम पूरी ज़िंदगी की खुशियाँ, गम अ, देखते हैं, मौसम देखते हैं, पर आँखों की जो केयर है वो हम कभी-कभी ज़्यादा नहीं करते।
बिल्कुल नहीं कर सकते या
और मेकअप करने के वक्त भी हम कई बारी आँखों के लिए रॉन्ग आई शेडो चूज़ कर लेते हैं, रॉन्ग हम लोग आई लैशेस चूज़ कर लेते हैं, रॉन्ग हम लोग रॉन्ग तरीके से आईलाइनर लगा लेते हैं, जिससे हमारी आँखें जो खूबसूरत की बजाय वो कुछ और ही दिखने लग जाती हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल सही कह रही हैं, बिल्कुल सही कह रही हैं।
और मुझे ये लगता है कि अगर आँखों का मेकअप भी डिफरेंट होता है, जैसे अगर आप ज़्यादा वाइब्रेंट करना चाहती हैं तो वो डिफरेंट होगा, ड्रामेटिकली डिफरेंट होगा, सॉफ्ट लुक के लिए आंखें डिफरेंट होंगी, और आँखों का मेकअप आप जिस तरह का करेंगी वो उस तरह की ही दिखने लग जाएंगी और वो वैसे एक्सप्रेशन देने लग जाएंगी।
हम्म डिफरेंट होगा बिल्कुल। हम्म बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
सो आप कैसे आँखों के मेकअप को हैंडल करती हैं और अ, किस तरह की आँखों को कैसा मेकअप करना चाहिए या ध्यान रखना चाहिए आँखों का मेकअप करते हुए, स्पेशली किन पॉइंट्स को ध्यान में रखना चाहिए, थोड़ा सा बताएं।
जी ज़रूर, बहुत अच्छा, अगेन बहुत ज़रूरी मैं समझती हूँ ये सवाल था और thanks for raising it.
हाँ जी।
आँखों के लिए सबसे पहले तो मैं एम्फसाइज़ करूँगी आई क्रीम्स पे।
हम्म हम्म।
मेकअप तो हम करेंगे ही करेंगे, बट जब तक हम आई क्रीम इनकॉर्पोरेट नहीं कर लेते अपनी लाइफ में, हम अच्छा आई मेकअप नहीं अचीव कर सकते, because these spider lines ये तो आनी ही आनी है, ये तो हम इससे बच नहीं सकते, लेकिन हम इसको डिले ज़रूर कर सकते हैं।
हाँ जी। आनी आनी है एज के साथ या। हम्म हम्म
तो अपनी आई क्रीम अगेन देखने वालों को मैं ये सजेस्ट करूँगी कि अपना रेजिमेंट बना लें कि तीन ड्रॉप्स बिल्कुल राइस के साइज़ जितनी हम आई क्रीम लगाएं।
हम्म हम्म
जहाँ तक आई शेड्स, आई मेकअप और आईलाइनर की बात है, अगेन हमें आई शेप देखना बहुत ज़रूरी है।
हम्म हम्म,
इसी तरह जिस तरह हम फेस कट देखते हैं कि किसी फेस पे कॉन्टूर की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होती, so you don't need to do it.
हाँ जी। हम्म
हाँ, जहाँ पे ज़रूरत है आप ज़रूर करें।
हम्म
और इसी तरह आई शेडोज़ का जहाँ तक सवाल है कि बहुत छोटी आंख पे स्मोकी लुक एकदम उसको और छोटा दिखा देगी, तो छोटी आंख पे हम यहाँ से जो कॉर्नर होता है इस तरह का मेकअप का कट देते हैं कि वो एकदम उठे और बड़ी लगे।
हम्म
बड़ी दिखाने के लिए अगेन हम लाइनर इस तरह का इस्तेमाल करेंगे, उसको नीचे भी हम यूज़ करेंगे ताकि वो खुली और बड़ी लगे।
बड़ी लगे।
तो जितनी भी छोटी आइज़ और ड्रूपी आइज़ हैं उनको हम लिफ्ट करते हैं इधर कॉर्नर से।
हम्म। हम्म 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 हम्म।
और जहाँ तक बड़ी आंखों का सवाल है वो तो ऑलरेडी इतनी <laughs> प्यारी माशाल्लाह एक <laughs> आपकी तो बिल्कुल मैं यकीन कर सकती हूँ।
माशाल्लाह, जैसे मेरी और आपकी।
मैंने जैसे आप पे थोड़ा वर्क किया भी है तो मुझे इतनी मेहनत करनी नहीं पड़ी ज्योति से के फेस पे।
हाँ, या बहुत बहुत अच्छा मेकअप किया था आपने उस दिन। और मेरा जो नया सॉन्ग आ रहा है पापा, रिलीज़ हो रहा है नाइन nineteen को on this father's day, तो उसमें लैला जी ने मेकअप किया है मेरा।
Thank you so much, my pleasure,
उसमें आपको डिफरेंट डिफरेंट शॉट्स दिखेंगे और जो लैला जी ने मेकअप किया है वो शॉट्स भी आपको दिखेंगे। और बहुत खूबसूरती से इन्होंने उस दिन मेकअप किया, अच्छा लगा मुझे।
my pleasure. मुझे, मैं आपको सच्ची बात बता रही हूँ, आपके मुंह पे तारीफ़ नहीं कर रही, लेकिन वो कैनवस ही मुझे इतना खूबसूरत मिला कि मेरा काम आसान हो गया।
<laughs> काम आसान हो गया।
<laughs> मुझे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी।
सही बात है।
तो लेकिन अगर बड़ा आई का एरिया है, you don't you know have to struggle और uh, मतलब क्योंकि आपके पास वो जगह है काम करने के लिए, तो आपका बिल्कुल uh, जो कॉर्नर्स बनाने, ट्रांजिशन कलर्स देने, आप अच्छा एक विंग लाइनर बड़ी आंख पे दे सकते हो, बहुत प्यारा लगता है।
हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
तो अगेन अपने फेस को समझिए, अपने फेस कट्स को देखिए, इवन आईब्रोज, आईब्रोज भी uh, मैं देखती हूँ, मतलब या you have to have a sense of making your eyebrows also.
या। हम्म।
एकदम वो तीखे और कॉर्नर हार्श करने से आपकी जो फेस लुक है वो एकदम मैच्योर लगना शुरू हो जाती है, आप बड़े लगने लग जाते हैं।
या वो कहते हैं ना कि वो कहते हैं ना eyebrows speak louder than words.
<laughs> बिल्कुल
तो आईब्रोज जो है हमारे वर्ड से भी ज़्यादा बड़ा बोलते हैं और दिखते हैं।
बिल्कुल। और आईब्रोज के लिए ये भी कहा जाता है कि they are sisters but they are not twins. तो उनको कभी भी एक जैसा बनाने की स्ट्रगल मत कीजिए।
<laughs> That's true, that's true.
आप अपने जो आईब्रो की शेप है उसको फिल कीजिए और उसको तीखा मत बनाइए, आपकी जो चेहरा है वो बल्कि बड़ा लगेगा और थोड़ा एज्ड लगता है।
या। हम्म।
अम, जो आपका गैप है बिटवीन your eyebrows उसका ध्यान देना, क्योंकि ये थ्री पॉइंट्स होते हैं आईब्रोज़ के।
हाँ हाँ।
अ, अगर टेक्निकली मैं बात करूं, शायद अगर कोई मेकअप आर्टिस्ट मुझे देख रहा है वो समझ सकेगा।
तो डिस्टेंस कैसा होना चाहिए आईब्रोज के बीच का?
तो जो ये हमारी जो आंख का जो मिडल, I mean जो कॉर्नर एरिया है, यहाँ से हमारी आईब्रो स्टार्ट होनी चाहिए।
हाँ। Okay.
And when we see straight in the middle, जो हमारा प्यूपिल है यहाँ हमारा आर्च होना चाहिए, and then the third corner is the nose and then the corner of.
okay, यही होना चाहिए।
तो अगर आप पेंसिल या ब्रश रखेंगे तो यहाँ आपका आईब्रो एंड होना चाहिए।
हाँ हाँ हाँ।
सो, ये तीन पॉइंट्स अगर आप देख लें कि आपकी आईब्रोज इस हिसाब से हैं, then you are fine. तो आपको उस, उसकी उस हिसाब से फिल करना है, That's it.
हम्म हम्म। हाँ हाँ हाँ।
तो ये ये चीज़ें स्मॉल थिंग्स हैं but it matters a lot, makes a big difference on your face.
बहुत बढ़िया।
आपको शायद मेरी बातों से ना अंदाज़ा हो रहा हो, बट जब आप करोगे तो आपको कहोगे या it it does make a difference.
बिल्कुल आपने सही कहा। बिल्कुल आपने सही कहा क्योंकि आ, सबसे अच्छी जजमेंट जो होती है हमारी, हम खुद कर सकते हैं अपने लिए, कोई हमारे लिए नहीं कर सकता।
बिल्कुल
और जब भी आप मेकअप करवाएं या अपने कभी कपड़े भी चूज़ करें अपने लिए कि मुझे क्या पहनना चाहिए, मुझे मेकअप की लुक कैसी चाहिए, ये आपसे ज़्यादा अच्छा कोई नहीं समझ सकता। आप अपने आप को देखें और आपको लगता है कि हाँ मुझे इस लुक में कॉन्फिडेंस फील होता है, मुझे इस तरह के बालों में कॉन्फिडेंस लगता है।
बिल्कुल
और हमेशा हर तरह का इवेंट या हर तरह की लुक हमारी हर बार अलग होती है।
आपको खुद ये जजमेंट होनी चाहिए कि हाँ लास्ट टाइम अगर मैंने पार्टी में ये मेकअप किया था, ये हेयर किए थे, क्या मैं अच्छी लग रही थी, या मैंने दूसरे जो इवेंट में किए थे वो मुझे अच्छी लग रही थी, या मैं उसमें ज़्यादा कॉन्फिडेंट थी।
बिल्कुल। हम्म हम्म
तो I think इसकी जजमेंट जो है आपको खुद को होनी चाहिए। आप कभी भी मेकअप आर्टिस्ट को उसके लिए ब्लेम नहीं कर सकते कि यार तूने मुझे क्या बना दिया, right?
बिल्कुल। ये बहुत अच्छी बात की है and sorry to cut that, आपकी ही बात में मैं एडिशन ये करना चाहूँगी कि आप बिल्कुल तैयार हो गए हो, आपने अपना मेकअप कर लिया, the best thing is take a selfie.
हाँ। hmm. या
अपनी आंखें नीचे करके आप पिक्चर बनाइए, आंखें खोल के बनाइए, पिक्चर में आप एग्जैक्टली देख सकते हैं कि मुझे कहाँ पे टचअप्स देने हैं।
या
सो, ये बल्कि एक सेलिब्रिटी ने भी बात की थी और तब से मैंने भी इनकॉर्पोरेट किया and it it does help.
हाँ।
Even मैं जब मेकओवर्स भी करती हूँ, मैं पिक्चर बना के उसमें मैं देखती हूँ, बल्कि मैं एक टोरंटो में फ़ोटो शूट के लिए जब मैं कॉलेज में पढ़ रही थी तो किया था, उन्होंने भी इसी तरह किया।
या it does help या हम्म हम्म।
उन्होंने कहा हम पहले आपकी मॉडल की पिक्चर करेंगे, फिर हम आपको दिखाएंगे, आपको जो टचअप्स करने हैं आप कर दीजिए।
या या
सो it helps कि आप अपने खुद ही, मैं कहती हूँ कि जज होते हो।
जज होते हैं अपने, है ना? तो या या और क्योंकि मेकअप की जब बात आती है तो एक कॉन्फिडेंस की बात आती है, और मेकअप अगर अच्छा हुआ तो आप कॉन्फिडेंट होंगे।
That's a good thing that you raised. या बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आप बाद में अगर पहले आपने देखा नहीं लेकिन बाद में आप देख रहे हैं कि वो मैं अच्छी नहीं लग रही, then you lose your confidence, right?
Yes,
और जो आपने करना होता है वो आप कर नहीं पाते। सो, बहुत अच्छा लग रहा है लैला आपसे बात करके, और I hope हमारे दर्शकों को काफ़ी अच्छी जानकारी आज मिली होगी मेकअप के बारे में।
thank you, I hope. या
और अगर आपको कभी भी अपने किसी पार्टी के लिए मेकअप करवाना है, आपका कोई ख़ास इवेंट है, आपका छोटा इवेंट है, बड़ा इवेंट है, ब्राइडल मेकअप आपको करवाना है, तो आप लैला को कांटेक्ट कर सकते हैं। सो, लैला, आप कैसे लोग आपसे कांटेक्ट कर सकते हैं और कहाँ आपको ढूंढ सकते हैं?
जी ज़रूर।
<laughs>
आ, मेरा नंबर मेरा ख्याल है स्क्रीन पे भी चल रहा है, मैं एक दफ़ा बोल भी देती हूँ, three six five nine nine eight seven two one eight मेरा सेल नंबर है और आप मुझे कॉल कर दीजिए, टेक्स्ट कर दीजिए अगर आपको किसी भी किस्म की इंक्वायरी करनी है या आपको इवन अपनी स्किन केयर की कंसल्टेंसी करवानी है तो I just you know help people. मुझे अच्छा लगता है लोगों की हेल्प करना। और you could also reach on my makeup page, आप मुझे डीएम कर सकते हैं। मेरे मेकअप पेज का नाम है makeup by Laaz, L A A Z. अगर आप <laughs> लैज है, बिल्कुल बिल्कुल श्योर।
तो लैज क्या है, ये, ये कैसे आया? <laughs> जाते जाते एक लास्ट क्वेश्चन.
लैज एक्चुअली इनिशियल्स हैं मेरे हस्बैंड, मेरे और मेरे बच्चों के, तो L A A Z में हम सबके नाम आ जाते हैं।
Okay, okay, good idea.
<laughs> तो अगर आप फेसबुक सर्च बार में मेकअप बाय लैज डालेंगे तो आपको मैं ज़रूर दिख जाऊंगी।
Oh wow, that's nice. एक डिफरेंट नाम भी हो गया और पूरी फैमिली भी शामिल हो गई उसमें।
बिल्कुल <laughs> फैमिली भी शामिल हो गई, बिल्कुल ये तो सही बात है
<laughs> और क्योंकि फैमिली को अगर साथ लेकर चलते हैं तो हम हमेशा कामयाब होते हैं।
जी।
तो फैमिली का एक अहम रोल होता है हमारी किसी भी प्रोफेशन में, राइट?
बिल्कुल, मुझे लगता है लक है ये। हाँ, फैमिली आपकी लक होती है।
हाँ, फैमिली आपकी लक होती है, और अगर फैमिली साथ में चले, उनकी ब्लेसिंग्स होती हैं, उनकी सपोर्ट होती है, और सबसे बड़ी क्रिटिक्स भी फैमिली होती है।
<laughs> एग्जैक्टली,
अगर आप कुछ रॉन्ग कर रहे हैं तो सबसे पहले वही बताने वाले होते हैं कि आप गलत कर रहे हो, राइट?
बिल्कुल। <laughs> बिल्कुल सच, बिल्कुल सच।
तो इसलिए फैमिली का साथ होना बहुत ज़रूरी है। So thank you again Laila, और I hope कि आने वाले समय में हम लोग कुछ और शोज़ करेंगे और हम कुछ और नई जानकारी और डिफरेंट जानकारी हमारे दर्शकों तक पहुंचाएंगे, specially for ladies and girls जिनको हमेशा कंसर्न रहता है अपनी स्किन को लेकर, अपने मेकअप को लेकर, क्योंकि हम लेडीज़ जो होती हैं हमेशा बड़ी कॉन्शियस होती हैं अपनी लुक्स को लेकर, राइट।
Thank you so होना भी चाहिए,
और हमारी अगर लुक्स ही निखर के नहीं आ रही तो फिर उस मेकअप का कोई फायदा नहीं है। सो थैंक यू अगेन. और जाने से पहले कोई Tips देना चाहेंगे?
I think we did covered everything, but मैं एक बात ज़रूर बताना चाहूँगी क्योंकि मुझे अक्सर क्वेश्चन मिलते रहते हैं लॉन्ग लास्टिंग मेकअप के लिए। तो लॉन्ग लास्टिंग मेकअप के लिए मैं क्विक टिप दूंगी कि हम अपने जो ब्यूटी स्पॉन्ज अगर आप यूज़ करते हैं उसको अगर आप पानी से वेट करने की बजाय अपने setting spray, makeup setting sprays आते हैं, अगर आप उससे वेट करके और उस सेटिंग उस स्पॉन्ज को अपने फेस पे ऑल ओवर एकदम से पैट पैट कर दें तो आपका जो मेकअप है वो लॉन्ग लास्टिंग रहेगा, at least for twelve to twenty four hour वो कहीं नहीं जाएगा।
okay.
तो ये एक ग्रेट टिप है जो मुझे भी हमारे डियोर के प्रो मेकअप आर्टिस्ट ने दी थी और मैंने तब से इनकॉर्पोरेट की है एंड I find. और इस तरह के स्पंज को अगर आप इवन कंसीलर को भी स्मज करने के लिए इस्तेमाल करेंगे, आपका कंसीलर जो क्रैक होता है और यहाँ पे प्रोडक्ट जम जाती है उससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है।
okay. ओह दैट्स गुड जी। और कंसीलर ऑलवेज फाउंडेशन से पहले लगाना चाहिए या बाद में? एक और सवाल।
बिल्कुल, ये ये भी बहुत से लोग करते हैं, बट मैं हमेशा अपनी फाउंडेशन के बाद में लगाना पसंद करती हूँ। But it's it's again there is no hard and fast rule, आप पहले भी लगा सकते हो, आप बाद में भी लगा सकते हो। अगेन जो आपकी स्किन पे वर्क करे चीज़ आप वो ज़रूर कीजिए।
बहुत बढ़िया, थैंक यू सो मच, आप आए अपना वक्त निकाल कर।
Inviting me, I am so blessed, I am so honoured कि आपने मुझे इस काबिल समझा कि मैं आपके शो में आऊँ।
Thank you so much, thank you, bye, take care. So चलिए जी, हम भी लेते हैं आपसे इजाज़त। उम्मीद करते हैं कि आज की पेशकश आपको पसंद आई, आपको अच्छी जानकारी आज मिली मेकअप के से जुड़ी हुई। और कोई भी सवाल है मेकअप से जुड़ा हुआ या आप चाहते हैं कि आने वाले प्रोग्राम्स में हम वो पॉइंट्स जो हैं वो डिस्कस करें और उनको हाईलाइटेड करें और आपको गाइड करें, तो ज़रूर हमें आप अपने सवाल लिख कर भेजें, मुझे डीएम कर सकते हैं या आप हमारे इस लाइव के ऊपर भी आप कमेंट्स में जाके, कमेंट सेक्शन में जाके अपने सवाल भेज सकते हैं। फॉलो कर सकते हैं हमें सोशल मीडिया पर और लैला जी को भी आप सोशल मीडिया पर फॉलो कर सकते हैं, इंस्टा और फेसबुक पर मेकअप बाय लैज़ के नाम से। और मैं वापस आऊँगी फिर दोबारा एक नई जानकारी नए मेहमान के साथ। आप SP24 ऐप हमारा ज़रूर डाउनलोड करें, Sanjha Punjab टीवी का पेज आप लाइक ज़रूर करें, यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब ज़रूर करें और मेरा भी यूट्यूब चैनल है JyotiSharma, जिसको आप सब्सक्राइब कर सकते हैं for more updates. Facebook page पर आप मुझे फॉलो करें और मेरे पेज को भी लाइक करें। आ, बहुत जल्द नया गीत आपके लिए आपके लिए पेश करूँगी और बस जुड़े रहें आप Sanjha Punjab टीवी के साथ। और अगर आप एज ए स्पॉन्सर या एज ए गेस्ट आप जुड़ना चाहते हैं तो भी आप मुझे कांटेक्ट करें। मेरा नंबर है six four seven eight nine eight seven seven six nine. Bob Dosanjh ji का नंबर है four one six four one nine seven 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 seven. और इसी के साथ लेती हूँ आप लोगों से इजाज़त। रखें अपना बहुत सारा ध्यान और ख़ुद को प्यार करें और ख़ुद को समझें, ये है बहुत ख़ास। नमस्कार, आदाब, सलाम, सत श्री अकाल।